सभी को मेरा नमस्कार, मैं संदीप बंसल, Devotion Institute के ऑनलाइन मंच पर आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। और आज जो क्लास का नंबर है वो है टेस्ट नंबर 15, पंद्रहवें नंबर का टेस्ट। 25 क्वेश्चंस डिस्कस करने हैं और अपन को फाइनली कहां तक पहुंचना है, 500 का अपना टारगेट है, जिनमें से 25 क्वेश्चंस फिर से लेकर आए हैं हम टेस्ट नंबर 15 में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन, आज की अपनी क्लास टेस्ट नंबर 15, टेस्ट नंबर 15। और ये रहा आपका पहला सवाल जो सीक्वेंस में जाता है तीन सौ इक्यावन, three hundred and fifty one number का क्वेश्चन। क्वेश्चन आपके सामने है, एटीपी इज, सिंपल सा सवाल लिखा हुआ है, एटीपी इज, एटीपी है। पढ़िए ऑप्शंस क्या कह रहा है, सपोर्टिंग एंजाइम इन ऑक्सीडेशन, ऑक्सीकरण में सहायक एंजाइम है। ऑप्शन बी, क्या यह एक हार्मोन है। Option C, a molecule of phosphate bond required high energy, उच्च ऊर्जा वाले फॉस्फेट बंध का अणु है। या ऑप्शन डी, आप प्रोटीन, एक प्रोटीन है। क्या होगा एटीपी? कहां पढ़ा है आपने एटीपी? एटीपी पढ़ा था हमने कोशिका में। कोशिका में कहा नाम आता है इसका? माइटोकॉन्ड्रिया में, सेल के अंदर आता है माइटोकॉन्ड्रिया में। या फिर आप इसको कहां क्रिएट कर सकते हो? श्वसन में। दो पार्ट आते हैं, एक आता है अपना ग्लाइकोलाइसिस और एक कौन सा साइकिल आती है, चक्र, क्रेब्स चक्र आती है। और इन सब में चलता है क्या नाम, एटीपी, एटीपी, एटीपी। सबसे पहले तो पूरा नाम पढ़ो, नाम पढ़ते ही आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। एटीपी का पूरा नाम क्या होता है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अब आप देख सकते हो क्या इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। फॉस्फेट क्या एक हार्मोन होगा? नहीं। क्या ये ऑक्सीकरण में सहायक एंजाइम होगा? कोई एंजाइम नहीं होता ये। क्या ये प्रोटीन है? नहीं है। देखो फॉस्फेट बंध का अणु, उच्च ऊर्जा वाले फॉस्फेट बंध का अणु। तो क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? Option C is the right answer. उच्च ऊर्जा वाले फॉस्फेट बंध के अणु को एटीपी एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहा जाता है। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तीन सौ बावन, three hundred and fifty two number का क्वेश्चन। सबसे बड़ा श्वेत रुधिर अणु है, तो largest white blood cell is what? Option A लसिकाणु लिम्फोसाइट, ऑप्शन बी केंद्रकाणु मोनोसाइट, ऑप्शन सी बिंबाणु प्लेटलेट्स, ऑप्शन डी रक्ताणु इरिथ्रोसाइट। पढ़िए, 10 सेकंड का समय आपको देता हूं, आराम से सोचिए क्या इसका सही जवाब होगा। बाकी फिर देखते हैं इसके अंदर जो भी बातें हमको याद रखनी है।
क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, सबसे बड़ा श्वेत रुधिर अणु है प्लेटलेट्स या इरिथ्रोसाइट। देखिए इरिथ्रोसाइट किसे कहा जाता है? जब तक आपको ये साइट वगैरह नाम याद नहीं होंगे तब तक आप कुछ नहीं कर पाओगे। इरिथ्रोसाइट कहते हैं आरबीसी को, रेड ब्लड सेल को। प्लेटलेट्स को क्या कहते हैं? थ्रोम्बोसाइट कहते हैं, थ्रोम्बोसाइट, थ्रोम्बोसाइट। लेकिन उसने बात किसकी करी है? श्वेत की। तो ये तो गलत हो गया, ये तो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं और ये श्वेत की बात कर रहा है, वो श्वेत मतलब डब्ल्यूबीसी की बात कर रहा है। अब दो पार्ट बचे। डब्ल्यूबीसी में हम जानते हैं पांच टाइप होते हैं, five types of the WBC, neutrophils, basophils, acidophils, acidophils को इओसिनोफिल्स भी कहते हैं, और एक मोनोसाइट और एक लिम्फोसाइट, पांच हैं। तो दो तो लिखे हुए, लसिकाणु, लिम्फोसाइट और मोनोसाइट। एक क्या होता है? न्यूट्रोफिल होता है, एक क्या होता है? बेसोफिल होता है, और एक क्या होता है? एसिडोफिल होता है, या फिर एसिडोफिल को ही एक नाम दिया जाता है क्या? इओसिनोफिल। तीन तो ये लिखे हुए, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, और दो ये लिखे हुए, फोर्थ और फिफ्थ, पांच होते हैं ये, लिम्फोसाइट, मोनोसाइट। क्वेश्चन ये नहीं है कि कितने टाइप्स की होती है, क्वेश्चन ये है कि लार्जेस्ट व्हाइट ब्लड सेल कौन सी होती है, तो करेक्ट आंसर बनता है ऑप्शन बी मोनोसाइट। तेरह माइक्रोन से लेकर अट्ठारह माइक्रोन तक, मतलब थर्टीन माइक्रोमीटर से लेकर एटीन माइक्रोमीटर तक की रेंज इसकी चली जाती है। सबसे बड़ा मोनोसाइट माना जाता है। और सबसे ज्यादा संख्या अगर पूछ ले, है ना, हाईएस्ट क्वांटिटी पूछ ले, परसेंटेज, सबसे ज्यादा संख्या कौन सी डब्ल्यूबीसी की होती है, तो टिक कर देना कौन? न्यूट्रोफिल्स। सबसे ज्यादा संख्या, है ना, प्रथम सैनिक कहते हैं न्यूट्रोफिल्स को। फर्स्ट सोल्जर, प्रथम सैनिक, first soldier of the body, first सैनिक, सबसे पहले रोगाणुओं को, बैक्टीरियाज को तलवार से मारेगा कौन, काटेगा कौन, खत्म कौन करेगा? न्यूट्रोफिल। कमांडर है ये सारी डब्ल्यूबीसी का। तो याद रखना सबसे ज्यादा संख्या में इसलिए न्यूट्रोफिल्स होती है, और सबसे बड़ा आकार जो होता है वो मोनोसाइट का होता है। मोनोसाइट को हिंदी में कहते हैं केंद्रक अणु। पांच प्रकार के डब्ल्यूबीसी। क्लियर है? चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन तीन सौ तिरपन, three fifty three, where is urea formed in the body? शरीर में यूरिया बनती है, चार ऑप्शन है, क्या नाइट्रोजन साइकिल से बनती है, क्या क्रेब्स साइकिल से बनती है, क्या ग्लाइकोलाइसिस चक्र से बनती है, या ऑप्शन डी ऑर्निथीन चक्र। कहने का मतलब यह है कि the process in which urea is formed in the liver is called as.
एक ऐसा चक्र या एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें यूरिया का निर्माण होता है, वो प्रक्रिया, वो प्रोसेस क्या कहलाता है? चार ऑप्शंस आपके सामने है, nitrogen cycle, Krebs cycle, glycolysis, ornithine चक्र। देखो इन दोनों के अंदर तो एनर्जी बनती है, इन दोनों के अंदर तो एनर्जी बनती है, तो ये रॉन्ग और ये रॉन्ग। अब दिक्कत जो होती है यही होती है कि सर नाइट्रोजन, यूरिया, यूरिया में नाइट्रोजन तो होता ही होता है, क्या इसको नाइट्रोजन साइकिल बोलते हैं? नहीं, नाइट्रोजन चक्र तो, नाइट्रोजन साइकिल तो वो होता है जो एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन कहाँ जाती है, प्लांट्स में, प्लांट से कहाँ जाएगी, फिर वो प्रोटीन वगैरह बनेगा, प्रोटीन अपने ऑर्गेनिज्म में जाएगा, इंसानों में, जानवरों में, वो मलमूत्र का त्याग करेंगे, वो वापस मिट्टी में मिल जाएगा। दैट्स कॉल्ड द नाइट्रोजन चक्र। तो नाइट्रोजन चक्र भी निकल आएगा। करेक्ट आंसर उसको कहते हैं ऑर्निथीन, ऑर्निथीन। तो उसको क्या याद रखोगे? ऑर्निथीन साइकिल, ऑर्निथीन चक्र की यूरिया का निर्माण, formation of urea is called as the ornithine cycle, ornithine चक्र। क्लियर है ना? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन डी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। ये रहा आपका 354, 354 नंबर का सवाल आपके सामने। Trans fat is generally considered harmful to human health because it lowers the level of. मानव स्वास्थ्य के लिए ट्रांस वसा सामान्यतः हानिकारक समझा जाता है क्योंकि यह निम्न में से किसका स्तर कम करता है? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। क्या ये ट्राइग्लिसराइड को कम करेगा, चाहे इंसुलिन को कम करेगा, या एचडीएल को कम करेगा, या एलडीएल को कम करेगा? एचडीएल का मतलब क्या होता है? High density lipoprotein, high density lipoprotein. और एलडीएल का मतलब क्या हो जाएगा? Same low density lipoprotein. तो ये क्या करेगा? अब देखो ट्रांस वसा का इंसुलिन से कोई लेना देना तो है ही नहीं है, ये तो ग्लूकोज में काम आती है। ट्राइग्लिसराइड, ट्राइग्लिसराइड ग्लिसरीन का फॉर्म होता है, वो वसा के पचने पर जो डाइजेशन होता है फैट का बॉडी में तब बनता है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। आप समझ भी गए होंगे कि सर आंसर ये दो बड़े प्यारे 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 से वर्ड लिखे हुए हैं, क्यूट से H D L L D L, इनसे ही मतलब कोई ना कोई होगा। तो जो फैट जो होती है ना उसका लेवल जो बताते हैं ना वो बेस्ट लेवल माना जाता है हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, कि लाइपोप्रोटीन की अधिकतम घनत्व बॉडी के अंदर कितना है। अगर ये ट्रांस वसा या फैट ज्यादा बॉडी में चले जाए कोलेस्ट्रॉल, तो वो क्या करता है, एचडीएल के लेवल को डाउन कर देता है और वो फिर नुकसानदायक है क्योंकि लाइपोप्रोटीन की डेंसिटी लो हो गई, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? Option A is the correct answer, कि जो वसा है, फैट है, लिपिड है, ट्रांस फैट है, वो क्या करता है, एचडीएल हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन की बॉडी में क्या कर देता है, लेवल को कम कर देता है। हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन और लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा option A is the correct answer.
चलिए जी, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। 355 355 नंबर का सवाल आपके सामने है। Identification of diseases inside the human body is done by. मानव शरीर के भीतर भाग में रोगों की पहचान, भीतर अंदर की बात कर रहा है, रोगों की पहचान किससे की जाती है? कार्डियोग्राफ, एंडोस्कोप, जायरोस्कोप या स्टेथोस्कोप। चार ऑप्शंस आपके सामने लिखे हुए हैं, गायरोस्कोप, स्टेथोस्कोप, एंडोस्कोप, कार्डियोग्राफ। क्या इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा? अंदर के भाग की बात कर रहा है। अब देखो शरीर के भीतर तो बहुत सारी चीजें हैं, एलिमेंट्री कैनाल, आहार नाल है, आमाशय है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन है, सबके बारे में बात कर रहा है। देखो कार्डियोग्राफ, कार्डिक, ये केवल और केवल हृदय से संबंधित बातों को बताएगा, तो A is the not correct answer. Stethoscope क्या करता है? ये हार्ट साउंड को सुनता है, हार्ट बीट को सुनता है, हृदय की धड़कनों को नापते हैं स्टेथोस्कोप से। वो डॉक्टर, नर्स, कंपाउंडर नहीं है गले में लेके लेके घूमते रहते हैं, लंबी लंबी सांस लो, लंबी लंबी सांस लो, तो यहाँ पर देखते हैं वो हार्ट बीट धक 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 धक, वो ज़्यादा जा रही है कि कम जा रही है, तो ये इससे रिलेटेड हो गया, तो ये भी अपना करेक्ट आंसर नहीं बनेगा। एंडोस्कोप और गायरोस्कोप, गायरोस्कोप जो होता है वो किसी ऑब्जेक्ट के कोणीय वेग को दर्शाता है, कोणीय वेग या ओरिएंटेशन वगैरह जो होता है। कोणीय वेग का मतलब क्या हो गया? एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी हो गया, या फिर ओरिएंटेशन, ऑब्जेक्ट से रिलेटेड है ये, ओरिएंटेशन को दर्शाएगा कि उसका ओरिएंटेशन कैसा रखा हुआ है, आड़ी तिरछी टेढ़ी किस एंगल पे है, या कैसे उसका कोई घूम रही है वस्तु, तो उसका वेलोसिटी निकालेगा। तो इसका तो बॉडी से लेना देना है ही नहीं। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? Option B is the right choice. Endoscope को कहते हैं अंतःदर्शी, नाम ही इसका है एंडोस्कोप, अंतःदर्शी, अंदर के रोगों को देखने वाला। और एक क्वेश्चन वो भी याद रखना, डिस्कस हो चुका था कि भाई पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर इसकी घटना आधारित है। Endoscope works on the principle of total internal reflection, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे, ये देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या कहता है। 356 नंबर का सवाल आपकी स्क्रीन पर है। During the physical activities glucose और energy consumption is greatly increased because of. दौड़ रहे हो, भाग रहे हो, बहुत ज्यादा काम कर लिया, कसरत कर ली, थकावट हो गई, थक रहे, तो बॉडी क्या मांगती है? भोजन मांगती है कि यार कुछ तो दे दो, भूख लग रही है, थक गया मैं। तो बॉडी के अंदर ग्लूकोज की रिक्वायर्ड होती है, क्यों होती है वो पूछ रहा है। शारीरिक क्रियाकलापों या व्यायाम के दौरान ग्लूकोज या ऊर्जा की खपत अत्यधिक बढ़ जाती है, इसका कारण क्या है? ऑप्शन ए फैटिक थकान, ऑप्शन बी शिवरिंग कंपकपाहट, ऑप्शन डी मस्कुलर एट्रोफी पेशियों का शोषण होने लगता है, या ऑप्शन सी ऑक्सीजन डेप्ट ऑक्सीजन ऋण। जितना ज्यादा काम होगा ग्लूकोज से ऑक्सीजन जुड़ेगी और ग्लूकोज का क्या होगा? ऑक्सीकरण होगा, ऑक्सीडेशन, विस्फोट, और बॉडी को मिलेगी एनर्जी। अब दौड़ रहे भाग रहे हैं तो एनर्जी बॉडी को क्या चाहिए? ज्यादा एनर्जी ज्यादा चाहिए तो ग्लूकोज भी क्या चाहिएगा? ज्यादा। और ग्लूकोज ज्यादा चाहिएगा क्यों? क्यों? क्योंकि बॉडी में किसकी कमी हो रही है? ऑक्सीजन की कमी हो रही है, तो ग्लूकोज की खपत ज़्यादा होने लग जाती है, तो बॉडी में ऑक्सीजन क्या होता जा रहा है? कम होता जा रहा है। तो फैट थकान से मतलब नहीं है, कपकपाहट से मतलब नहीं है, पेशीय शोषण से मतलब नहीं है। ऑप्शन सी अपन करते ना, भागते दौड़ते तो लंबी लंबी सांसें शुरू हो जाती हैं, क्यों? क्योंकि बॉडी में ऑक्सीजन कम होती जा रही है। ऑक्सीजन डेप्थ, ऑक्सीजन ऋण, ऑक्सीजन की आवश्यकता बॉडी को बढ़ती हुई जा रही है। Option C is the right answer. Correct answer क्या होगा? Option C. चलते हैं अगले प्रश्न पे। 357, तीन सौ सत्तावन नंबर का सवाल आपके सामने है। मानव शरीर में त्वचा के नीचे पाए जाने वाले वसा का क्या कार्य है? वसा का क्या कार्य है? What is the function of fat? What is the function of fat found beneath the skin in human body? वसा का क्या कार्य है? जो त्वचा स्किन के नीचे वसा जमी रहती है हल्की लेयर की, उसका काम पूछ रहा है क्या? Option A prevention of decay of the body salt, शरीर के लवणों का क्षय रोकती है ताकि शरीर के जो सॉल्ट है बॉडी के वो बाहर ना निकल जाए। Option B preventing loss of body heat, शरीर की ऊष्मा का क्षरण रोकती है कि बॉडी की पूरी ऊष्मा बाहर ना निकल जाए। Option C preventing harmful micro organism, हानिकारक सूक्ष्म जीवों को रोकती है ताकि वो शरीर के अंदर प्रवेश ना कर जाए। या option D all of above, सारे काम करती है। वो फैट क्या करती है ये पूछा गया है। अब देखो देख के तो ऐसा लगता है कि सर हाँ सॉल्ट को भी रोक रही होगी, बैक्टीरियाज को भी रोक रही होगी, हीट को भी रोक रही होगी। करेक्ट आंसर डी कर देते हैं, नहीं डी करेक्ट आंसर नहीं होगा, क्योंकि फैट का माइक्रो ऑर्गेनिज्म से कोई लेना देना नहीं होता, ये लवणों के क्षय को नहीं रोक पाती है। Correct answer is what? Option B. ये होती इसलिए है ताकि बॉडी की सारी एनर्जी, बॉडी की सारी हीट स्किन के जो अपने रोम छिद्र हैं उनसे बाहर ना निकल जाए, ठीक है ना। तो ये क्या करती है? ऊष्मा के क्षरण को, डिप्लेशन ऑफ द हीट को प्रिवेंट करती है इन द बॉडी, कि बॉडी की सारी ऊष्मा हीट के फॉर्म में बॉडी से बाहर एग्जर्शन ना हो जाए, तो उसको रोकने के लिए काम करती है वसा। तो शरीर की ऊष्मा का क्षय रोकती है ये त्वचा के नीचे अंडर द लेयर जो होती है किसकी, फैट की, वो ये काम करती है। चलिए जी चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये रहा आपका 358 नंबर का आपके स्क्रीन पर सवाल, तीन सौ अट्ठावन नंबर का सवाल। Which organ is commonly affected by aflatoxin food poisoning in humans? मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तता द्वारा सामान्यतया कौन सा अंग प्रभावित होता है? एफ्लाटॉक्सिन जो ज़्यादा उर्वरक टाइप की जो चीज़ें हैं, खाद फर्टिलाइजर से जो बनती हैं, वो अगर बॉडी में ज़्यादा जाए तो एक रसायन बॉडी में अंदर इकट्ठा होता चला जाता है, जिसे कहते हैं एफ्लाटॉक्सिन, टॉक्सिस, जहर, पॉइजन। अगर ये एफ्लाटॉक्सिस बॉडी में ज़्यादा इकट्ठा होता चल जाए तो बहुत ज़्यादा मामला बॉडी का गड़बड़ हो जाता है। और सवाल ये आता है कि कौन सा अंग को ये एफ्लाटॉक्सिन नामक रसायन प्रभावित करता है। ऑप्शन ए हार्ट हृदय को, ऑप्शन बी लंग्स फेफड़े को, ऑप्शन सी किडनी वृक्क को, या ऑप्शन डी लीवर यकृत को। बताइए जरा किसको करेगा। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब जाता है कि हृदय या फेफड़ा या वृक्क या यकृत, ये जहर जाके जमा हो जाता है कहाँ, लीवर यकृत में। और मैंने बताया था शरीर की रसायनशाला, chemistry lab of the body, कौन सा पार्ट है बॉडी का, कौन सा ऑर्गन है, यकृत है, लीवर है, वहीं पर ये जहर जमा हो जाएगा तो अंदर के रसायन, अंदर के केमिकल यकृत के खराब होने लगेंगे, शरीर की रसायनशाला बिगड़ जाएगी, डेथ तक, मृत्यु तक बात पहुंच जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा option D is the right answer, liver यकृत। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन 359, तीन सौ उनसठ का नंबर का सवाल आपकी स्क्रीन पर। मनुष्य की आंखों में रंग की अनुभूति किसके द्वारा होती है? In human eyes perception of colours is formed by, आंख के अंदर होती है कुछ सेल्स, कौन सी cells? Cone cell, rod cell, both cone and rod cell, या डी कोरोइड लेयर सेल। मतलब कि रंगों की अनुभूति, लाल है, नीला है, पीला है, हरा है, ये रंग कौन बताता है? आंख की कौन सी कोशिका, कौन सी सेल बताती है, उसको कौन सेल बोलते हैं, रॉड सेल या दोनों ही बताएगी? तो देखो रॉड सेल तो अंधेरे की अनुभूति कराती है, डार्कनेस की, तो रॉड सेल तो किसके लिए? डार्कनेस के लिए। और कौन सेल किसके लिए है? रंगों के लिए, जो अपना क्वेश्चन दिया हुआ है, रंगों की अनुभूति, perception, sensitivity for the colours, की बड़ा प्यारा लग रहा है, लाल है, हरा है, नीला है, पीला है, गुलाबी है, जो भी है। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का सही जवाब? बहुत तो नहीं हो सकता क्योंकि रोड तो अंधेरे के लिए दिखाती है, तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, और ये दिखाएगी अंधेरे के लिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कौन सेल। और एक आपने अक्सर सुना होगा वर्णांधता, इसके बारे में भी याद रखना, वर्णांधता क्या कहते हैं? वर्णांधता को कलर ब्लाइंडनेस कहते हैं, कलर ब्लाइंडनेस कहते हैं। सवाल आ जाता है कि वर्णांधता एक कैसा रोग है? ये जेनेटिकली हेरेडिटिकली रोग है, रोग है, आनुवंशिक रोग है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में माता पिता से ट्रांसफर होता है। और याद रखना जितने भी आनुवंशिक रोग होते हैं उनके वाहक जो होते हैं कैरियर, वो मादा फीमेल ही होती हैं।
और कलर ब्लाइंडनेस जब हो जाए किसी को तो कौन कौन से रंग नहीं दिखाई देते? तो ट्रैफिक सिग्नल के रंग याद रखना। ट्रैफिक सिग्नल में कौन कौन से रंग विशेषतः होते हैं रोकने और जाने के लिए? रेड और ग्रीन। तो लाल और हरे रंग का डिफरेंस क्रिएट नहीं हो पाता, लाल और हरा, रेड एंड ग्रीन कलर्स का परसेप्शन नहीं हो पाता, भेद नहीं हो पाता। तो आपने देखा होगा जो लोको पायलट होते हैं ट्रेन वगैरह, कितनी एग्जाम पास कर ले, कलर ब्लाइंडनेस की चेकिंग होना जरूरी है। क्यों? क्योंकि जब कोई आदमी ट्रेन चलाएगा, रेल चलाएगा, तो उसको तो काम यही है कि लाल बत्ती हो रही है आगे तो ट्रेन के ब्रेक लगाने, हरी हो रही है तो ट्रेन की स्पीड बढ़ानी है, निकाल लेना है। और फिर दो ही रंग अगर नहीं दिखाई दें तो मामला गड़बड़, क्यों ट्रैफिक सिग्नल पर काम ही दो ही आते हैं, लाल और हरा, और यही दो रंग जीवन से क्या हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। तो वो कलर ब्लाइंडनेस कहलाती है। तो रंगों के लिए कौन आती है, कौन सेल आती है। क्लियर है? चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर 360 नंबर का सवाल, 360। The part of human eye in which blood vessels are not present. मानव नेत्र के कौन से भाग में रक्त वाहिकाएं नहीं पाई जाती? चार ऑप्शन हैं, कॉर्निया स्वच्छमंडल, ऑप्शन बी रेटिना दृष्टिपटल, ऑप्शन सी कोरॉइड रक्तक पटल, ऑप्शन डी पुपिल पुतली। रक्त की जो सेल्स है, ब्लड वेसल्स है, मतलब कौन से भाग में रक्त होता ही नहीं है, ये पूछना चाह रहा है। क्या दृष्टिपटल, रेटिना, रेटिना कहाँ होता है, रक्तक पटल, कोरोना और पुपिल पुतली जिसे कहते हैं, और स्वच्छ मंडल कॉर्निया। देखो आंख जो होती है ना अपनी, ये जो भाग होता है ना, यहाँ पर एक ऐसी लेयर सी चढ़ी रहती है इस तरह से, वो लेयर ही कहलाती है क्या, कॉर्निया। और कॉर्निया का काम क्या है, प्रकाश को प्रवेश कराना, entry of the light giving, प्रकाश को प्रवेश कराना। लाइट एंटर किससे होगी, कॉर्निया वाले पार्ट से होगी। और नेत्रदान में, आई डोनेट में भी आंख का कौन सा पार्ट डोनेट किया जाता है, वो कॉर्निया ही डोनेट करते हैं। और कॉर्निया एक, कॉर्निया क्या है, एक पारदर्शी है, पारदर्शी एक झिल्ली है, पारदर्शी झिल्ली है, ट्रांसपेरेंट एक मेम्ब्रेन है, पारदर्शी झिल्ली है। इस पर कोई भी रक्त, इस पे रक्त नहीं आता और ना ही इसके पास कोई ब्लड वेसल्स होती है, मतलब रक्त से इसका कोई लेना देना नहीं है। ये तो एक तरह से ऐसे समझ लो पॉलीथीन सी है, जैसे पॉलीथीन नहीं होती बिल्कुल पतली सी, ऐसी एक लेयर होती है, तो उसमें रक्त का कोई लेना देना नहीं होता। तो cornea is the correct answer कि कॉर्निया स्वच्छ मंडल पर किसी प्रकार का कोई भी ब्लड वेसल से रक्त नहीं आता, रक्त की कोई भी कोशिका नहीं पाई जाती। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये रहा आपका 361, 361 नंबर का सवाल। जब आंख में धूल जाती है तो उसका कौन सा अंग सूज जाता है और गुलाबी हो जाता है? If there is dust in the eye which part gets swollen and becomes pink.
होता है ना, ज़्यादा धूल चली गई, धुआं चली गई तो अपन आंखों को ऐसे रगड़ लेते हैं तो बड़ा लाल लाल सा हो जाता है। तो पूछ रहा है वो जो लाल लाल भाग होता है वो कौन सा पार्ट होता है? क्या कॉर्निया होगा, क्या रक्तक पटल कोरोइड होगा, क्या कंजक्टिवा नेत्र श्लेष्मा होगी, या डी स्क्लेरोटिक क्या वो दृढ़ पटल होगा? क्या इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा बताइए। कॉर्निया का धूल से लाल होना या ऐसा कुछ होने का कोई लेना देना नहीं होता, क्योंकि लाल तो जहां होगा जहां ब्लड वेसल्स होंगी, रक्त वाहिकाएं होंगी, तभी तो वो लाल दिखाई देगा ज़्यादा। तो ऑप्शन ए तो वैसे ही नहीं हो सकता, तो कॉर्निया तो गलत, क्योंकि अभी अभी तो क्वेश्चन पढ़ा था कि कॉर्निया पर कोई भी ब्लड वेसल्स नहीं होती। अब बचे तीन, रक्तक पटल, दृढ़ पटल या नेत्र श्लेष्मा। तो आपको लगेगा सर यहाँ पर रक्त लिखा हुआ है कोरोइड में, तो क्या ये बनेगा? नहीं, करेक्ट आंसर होगा उसको बोलते हैं कंजक्टिवा, नेत्र की श्लेष्मा। नेत्र की जो झिल्ली है श्लेष्मा है मैन, उस श्लेष्मा में वो जो म्यूकस है उसके अंदर जो है वो धूल अगर मान लो ज़्यादा जम जाए तो वो ब्लड ज़्यादा इकट्ठा होने लग जाता है, जिससे वो लाल रंग में चमकने लग जाती है। तो कौन सी आंख सूख जाती है, कौन सा अंग सूख जाता है या लाल लाल हो जाता है, तो याद रखना कंजक्टिवा नेत्र श्लेष्मा कहलाता है। Option C is the correct answer for this question. चलिए जी चलते हैं अगले प्रश्न पे। क्या कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन? मानव शरीर में अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व होता है। The element found in maximum quantity in the human body is, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में कौन मिलता है? देखिए मानव शरीर सर्वाधिक मात्रा में मिलता है क्या? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन के बाद नंबर किसका आता है? कार्बन का। कार्बन के बाद नंबर किसका आता है? हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन के बाद नंबर किसका आता है? नाइट्रोजन का। नाइट्रोजन के बाद नंबर किसका आता है? कैल्शियम का। इस तरह से अपने बॉडी में ये नॉर्मली होती है। पैंसठ परसेंटेज की बात करें तो लगभग 65% ये होता है, कार्बन 18.5% होता है, ये 9.5% होता है, ये लगभग 3.3% होती है और ये लगभग 1.5% होता है। तो आयरन, अब तक मैंने इनमें आयरन लिखा क्या? नहीं लिखा, आयरन और भी बाद में आता है। सोडियम इसके बाद आता है, फॉस्फोरस इसके बाद आता है। इन पांचों में से सर्वाधिक कौन दिखा रहा है यहाँ? Calcium. Calcium is the right answer, option D is the correct answer. अगर पूछे कि सर्वाधिक मात्रा में तत्व, तो याद रखना सबसे ज्यादा ऑक्सीजन मिलती है, उसके बाद में किसका नंबर आता है? कार्बन का, फिर किसका नंबर आता है? हाइड्रोजन का, फिर किसका नंबर आता है? नाइट्रोजन का, फिर किसका नंबर आता है? कैल्शियम का। इनमें से एक भी तत्व इनमें नहीं है, ऑप्शन कैल्शियम। और अगर ऐसे पूछे कि मनुष्य शरीर में सर्वाधिक धातु, सर्वाधिक धातु कौन सी मिलती है? मेटल की बात कर रहा है, मेटल। क्या ऑक्सीजन मेटल है? नहीं है। क्या कार्बन मेटल है? नहीं है। क्या हाइड्रोजन मेटल है? नहीं है। क्या नाइट्रोजन मेटल है? नहीं है। मेटल कौन है? कैल्शियम। तो सर्वाधिक धातु इन द ह्यूमन बॉडी की बात करा मनुष्य शरीर की, तब भी सही जवाब क्या बन जाएगा? कैल्शियम।
तो देखो, मानव शरीर में सर्वाधिक कौन है? ऑक्सीजन। और सर्वाधिक धातु कौन है? कैल्शियम। और अगर पृथ्वी की सतह पर पूछ ले, पृथ्वी की परतों में, पृथ्वी की सतह पर अर्थकृष्ट बात कर ले, अर्थकृष्ट की बात कर ले, अर्थकृष्ट की बात कर ले, तो अर्थकृष्ट पर सर्वाधिक कौन मिलेगा? कुछ आइडिया? अर्थकृष्ट पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक, तब भी कौन मिलेगी? ऑक्सीजन सर्वाधिक मिलती है। लेकिन अगर सर्वाधिक धातु पूछ ले, सर्वाधिक धातु कौन होगी? एलिमेंट तो ऑक्सीजन हो गया, लेकिन सर्वाधिक धातु पूछ ले तो याद रखना, अक्सर विद्यार्थी लोहा टिक कर देते हैं, बिल्कुल गलत जवाब है। सर्वाधिक धातु ऑन the earth crust, पृथ्वी की सतहों में, उनकी परतों में, लेयरों में सर्वाधिक धातु मिलती है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम क्लियर है ना? तो इस चीज का खास ख्याल रखना। सर्वाधिक तत्व जो मिलेगा वो ऑक्सीजन मिलता है पृथ्वी की सतह में, और सर्वाधिक धातु जो मिलती है वो एल्यूमिनियम मिलती है। क्लियर है? तो दोनों बातें याद रखना। मानव शरीर में सर्वाधिक ऑक्सीजन, धातु कौन है? कैल्शियम। पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक कौन है? ऑक्सीजन। और धातु कौन है? एल्यूमिनियम। अपनी बॉडी में कैल्शियम और अर्थक्रस्ट में एल्यूमिनियम, लेकिन तत्व एलिमेंट दोनों में ऑक्सीजन सर्वाधिक है। और आप जानते ही हैं, एक वायुमंडल का पूछ लेता है इन द एटमॉस्फेयर, वायुमंडल में सर्वाधिक कौन होती है? वायुमंडल में नाइट्रोजन। क्लियर है ना? चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। 363 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है, तीन सौ तिरसठ। Maximum weight of our body is made up of, हमारे शरीर में अधिकतम भार किसका होता है? हड्डियाँ, बोन्स का, शारीरिक अंग, बॉडी ऑर्गन्स का, त्वचा, मांसपेशी तथा अंग, स्किन, मसल्स एंड ऑर्गन का, या फिर वाटर का। तो अक्सर स्टूडेंट क्या है, हड़बड़ाहट में जल्दीबाजी में टिक क्या कर देता है, सर हड्डियों का वजन ज्यादा है। हमारे शरीर में भार सबसे ज्यादा किसके कारण आता है? बॉडी का लगभग पैंसठ से सत्तर प्रतिशत वजन तो किसमें चला जाता है? जल के अंदर चला जाता है। तो याद रखना, अपने शरीर का सर्वाधिक जो अधिकतम भार, मैक्सिमम वेट किसके कारण आता है? वाटर के कारण। किसका होता है? पानी का होता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका अगला सवाल। यदि किसी वस्तु को पानी में डूबी हुई अवस्था में तोला जाए तो हवा में लिए गए भार की तुलना में उसके भार पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ऑप्शन ए वृद्धि होगी, ऑप्शन बी कमी होगी, ऑप्शन सी एक समान बना रहेगा, ऑप्शन डी पूर्व अनुमान नहीं किया जा सकता। If an object is weighted in water, what will be its impact compare to the weight in the air? Option A will increase, option B will decrease, option C will remain same, option D can not be predicted. सोचिए, बहुत बढ़िया और लॉजिकल भरा सवाल है। दैनिक जीवन से जोड़िए और बताइए क्या क्वेश्चन का सही जवाब होगा। बहुत अच्छा सवाल है।
सिंपल सा एक लॉजिक लगाइए कि मान लो एक बाल्टी में रस्सी बंधी हुई है और आप किसी कुएं के पास खड़े हुए हैं और आपको काम दिया गया कि कुएं से पानी निकालना है। रस्सी बंधी हुई बाल्टी को आपने कुएं में फेंक दिया, पानी में वो डूब गई। पानी में भी आपने रस्सी को खूब सारा छोड़ दिया तो बाल्टी जो है वो बहुत अंदर तक चली गई, लेकिन लास्ट छोर आपने पकड़ा हुआ है, वो नहीं छोड़ा अभी। अब आपने उस रस्सी को खींचना शुरू किया, अभी बाल्टी में पानी तो भर चुका है लेकिन बाल्टी अभी भी कुएं के पानी के अंदर है, डूबी हुई है, आप उसको खींच रहे हो। अब जैसे ही वो कुएं के पानी से बाहर आती है तब आपको बाल्टी का वजन ज्यादा लगेगा या पानी के जब अंदर थी बाल्टी तब वजन ज्यादा लगेगा? ऑब्वियसली जब पानी से बाहर आती है तब आपको वजन ज्यादा लगता है। पानी के अंदर वस्तु है तो आराम से खींच रही थी और जैसे ही पानी से बाहर बाल्टी हुई तो अपन को और ज्यादा फोर्स, बल, वेट लगाना पड़ा। तो आप समझ गए होंगे क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा कि पानी के अंदर डूबी हुई है तो भार कम महसूस होगा, पानी से बाहर है तो भार अधिक महसूस होगा। तो क्या होगा क्वेश्चन का सही जवाब? क्या तो पूछ क्या रहा है, फिर से पढ़ो। किसी वस्तु को पानी में डूबी हुई अवस्था में तोलो और फिर हवा में लिए गए भार की तुलना में उसके भार पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो पानी के अंदर की बात कर रहा है तो पानी के अंदर भार क्या हो जाता है, कम, तो वृद्धि होगी या कमी होगी? Option B is the correct answer, will decrease. और याद रखना ये सिद्धांत क्या कहलाता है, ये कहलाता है आर्किमिडीज थ्योरी, आर्किमिडीज सिद्धांत, आर्किमिडीज थ्योरी। ये वही, ये वही है, बिल्कुल सही समझ रहे हो आप। डूबने तैरने वाली जो बात बताई थी मैंने एक क्वेश्चन में कि भाई किसका घनत्व ज्यादा है कम है, वो डूबेगा तैरेगा, वो यही सवाल है, इसी से संबंधित है। इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि अगर कोई वस्तु किसी द्रव में डूबती है तो द्रव में डूबने पर उसके द्वारा बनाया गया जो भार होगा वो उसके आभासी भार में कमी के बराबर होता है। इसका मतलब आभासी भार में कमी होती है तो पानी के अंदर जाके वर्चुअल जो उसका वेट है, सेंसिटिव वेट, वो क्या होगा, कम होगा। तो याद रखना किसी भी द्रव में वस्तु के जाने पर उसके आभासी भार में डिक्रीमेंट होता है, कमी होती है। बाहर निकालोगे वापस पहले जैसा भार मिल जाएगा, मतलब बढ़ जाएगा। तो पानी के अंदर जाने पर क्या होती है, डिक्रीज। वो यही कह रहा था कि पानी में डूबी अवस्था में तोलो तो भार में लिए गए भार की तुलना में उसके भार पर पानी के अंदर क्या प्रभाव पड़ेगा, पानी के अंदर उसका भार विल डिक्रीज, कम होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले प्रश्न की ओर। और ये रहा आपका तीन सौ पैंसठ, थ्री सिक्सटी फाइव। निम्न कथनों में से कौन सा गुरुत्वीय त्वरण के बारे में सही नहीं कहा जा सकता? ऑप्शन ए, ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ घटता जाता है। ऑप्शन बी, गहराई बढ़ने के साथ साथ बढ़ता जाता है। ऑप्शन सी, पृथ्वी के केंद्र पर शून्य हो जाता है। ऑप्शन डी, पृथ्वी के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता। Which one of the following statement is not correct about gravitational acceleration? Decrease with increasing height, increase with increasing depth, is zero as the center of the earth, does not depend on the mass of the earth. कौन सा कथन सही नहीं है? देखो ये आपकी हो गई सतह।
ये हो गई आपकी गहराई, और ये पहुंच गए आप केंद्र पर, और ये हो गई आपकी ऊंचाई। ठीक है, देखो ये हो गई ऊंचाई, ये हो गई सतह, ये हो गई गहराई और ये हो गया केंद्र। हमेशा याद रखना, कहीं भी जाओ, कहीं भी जाओ एक्सेप्ट ध्रुव पोल, ध्रुवों को छोड़ दो, बाकी आप चाहे विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा, इक्वेटर की तरफ आओ, चाहे आप ऊंचाई पर जाओ, चाहे आप गहराई में जाओ, चाहे आप केंद्र पर जाओ, हमेशा गुरुत्वीय त्वरण घटता हुआ चला जाता है। तो आप ऊंचाई पर जाओगे तब भी स्मॉल जी क्या होगा, कम होगा। आप गहराई में आएंगे तब भी स्मॉल जी क्या होगा, कम होगा। और केंद्र पर स्मॉल जी की वैल्यू क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है। और सतह पर तो जो रहेगी वो रहेगी। तो याद रखना, किसी ऊंचाई पर पहाड़ों पर जाओगे जी कम होगा, डेप्थ में गड्ढा खोदकर सुरंग में जाओगे जीरो मतलब कि आ, कम होगा डिक्रीज। और अगर डेप्थ गहराई में गड्ढा खोद खोद के सुरंग बनाते हुए आप अगर सेंटर पे पहुंच गए तो वहां पर स्मॉल जी क्या हो जाता है, शून्य, जीरो, वेटलेस, भारहीनता की अवस्था आ जाती है। एक ही जगह बढ़ता है अर्थ की सतह पर जहां अपन रह रहे हैं। अगर इस सरफेस पर आप अगर मूव करते हो तो क्या होगा, सरफेस पर मूव करते हो तो क्या होगा, अगर टुवर्ड्स द पोल्स, चाहे वो नॉर्थ हो चाहे साउथ, उत्तर या दक्षिण ध्रुव की तरफ जाओगे तो जी क्या होगा, बढ़ेगा, इंक्रीज। बाकी आप टुवर्ड्स द इक्वेटर, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा या इक्वेटर की तरफ आओगे तब भी जी बढ़ेगा। तो एक ही अवस्था याद रखा करो, जी कब बढ़ता है, जी बढ़ता है टुवर्ड्स द पोल्स, ध्रुव की ओर, बाकी सब जगह घटता है। तो क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, ऊंचाई बढ़ने के साथ घटेगा, बिल्कुल सही जवाब है। गहराई बढ़ने के साथ बढ़ेगा, गलत है। पृथ्वी के केंद्र पर शून्य होगा, बिल्कुल सही बात है। पृथ्वी के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, नहीं कर, पृथ्वी के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, पृथ्वी के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता। Small g is equals to G M E upon R square, बिल्कुल करता है भाई, पृथ्वी के द्रव्यमान पर भी निर्भर करता है। तो ये ऑप्शन भी यहाँ पर गलत दिया हुआ है, कोई बात नहीं, कभी कभी हो जाता है, कभी क्वेश्चन के दो आंसर बन जाते हैं। तो कौन सी बात सही नहीं है, गहराई बढ़ने के साथ बढ़ता जाता है, एक बात तो ये सही नहीं है। और दूसरा, पृथ्वी वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, लेकिन पृथ्वी के द्रव्यमान पर तो निर्भर करेगा, क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है, G M E upon R square. M क्या होता है, मास ऑफ अर्थ, पृथ्वी के द्रव्यमान पर तो करेगा, लेकिन वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करेगा। याद करो एक टेस्ट, एक सीरीज में एक क्वेश्चन मैंने बताया था कि एक पक्षी का पंख है और एक आम है और एक पांच रुपये का सिक्का है, निर्वात में तीनों को छोड़ोगे तो तीनों मैंने बताया था टी वन बराबर टी टू बराबर टी थ्री, तीनों समान समय पर आते हैं। तो गुरुत्वीय त्वरण small g does not depend on the mass of any object, वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, लेकिन पृथ्वी के द्रव्यमान पर तो करता है। और ये बोल रहा है कि पृथ्वी के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, गलत बात। तो इस क्वेश्चन के दो सही आंसर होंगे, एक तो गहराई के साथ साथ बढ़ता जाता है, इंक्रीज विद डेप्थ इंक्रीज, तो ये गलत बात है, तो ये आंसर बन गया। गहराई के साथ घटेगा, बढ़ेगा नहीं। और दूसरा does not depend on the mass of the earth करता है। तो इस क्वेश्चन के सही जवाब दो बनेंगे, बी एंड डी। तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा अपना, Option B is the right answer and option D is the right answer. तो इस क्वेश्चन के दो आंसर याद रखना, लेकिन आपके एग्जाम में जब भी अगर इस प्रकार का सवाल आता है तो ऑब्वियसली एक ही ऑप्शन होगा, लेकिन यहाँ पर दोनों आंसर बनेंगे कि पृथ्वी के द्रव्यमान पर निर्भर करता है, जबकि ये बोल रहा नहीं करता, तो ये बात गलत है, सही नहीं है। और दूसरा, गहराई बढ़ने के साथ साथ बढ़ता है, नहीं घटता है, तो ये बात भी गलत लिखी हुई है और वो यही पूछ रहा है सही कौन नहीं लिखा हुआ। तो क्वेश्चन के दो आंसर है याद रखना, B and D, B and D both the correct answer for this question. चलिए जी चलते हैं अगले प्रश्न पे, कहते हैं, देखते हैं क्या कहता है। तीन सौ छियासठ, what is the principle by which cooling system in a motor car works. Motor car में शीतलन तंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऑप्शन ए कंडक्शन ओनली, केवल चालन। ऑप्शन बी कन्वेक्शन ओनली, केवल संवहन। ऑप्शन सी रेडिएशन ओनली, केवल विकिरण। ऑप्शन डी चालन एवं विकिरण दोनों। तो देखो कूलिंग सिस्टम रेडिएटर, अरे रेडिएटर में क्या होता है, कूलिंग करने के लिए क्या होगा भाई, या तो पानी का इस्तेमाल होता है या फिर एयर वाली बात होगी तो हवा का इस्तेमाल होगा, और दोनों में ऊष्मा के संचरण का कौन सा मेथड लगता है, ट्रांसमिशन ऑफ हीट, कन्वेक्शन लगता है। कौन सा लगता है? कन्वेक्शन लगता है। और कन्वेक्शन का मतलब क्या हो गया, संवहन। और अगर कोई ठोस चीज होती है तो ठोस में लगता है कौन, चालन, मतलब कंडक्शन लगता है। तो शीतलन के लिए हवा या पानी का तो इस्तेमाल होता है, तो द्रव और gas, liquid and gaseous phase तो हुआ, तो उन दोनों में कौन सी, कौन सा मेथड लगता है हीट का, ट्रांसमिशन ऑफ हीट, ऊष्मा के संचरण का, संवहन, द्रव और गैसों में संवहन विधि इस्तेमाल होती है। तो यहां पर करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन बी कन्वेक्शन ओनली, केवल संवहन is the right answer. 366 number का क्वेश्चन आपके सामने। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे, और ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पकता है क्योंकि अधिक दाब के कारण उबलते हुए पानी का तापमान बढ़ जाता है, चारों ओर से बंद होने के कारण वायु का प्रभाव नहीं पड़ता है, अधिक दाब के कारण उबलते हुए पानी का तापमान घट जाता है, प्रयुक्त पानी का बाष्पन बहुत कम होता है। Pressure cooker cooks found in lesser time because temperature of boiling water increase due to the high pressure, here has no effect as it is closed from all sides, temperature of boiling water decrease due to the high pressure, evaporation of the water used in very small, प्रयुक्त पानी का वाष्पन जो है वो बहुत कम होता है। क्या इसका सही जवाब होगा, बताइए। देखिए होता क्या है, प्रेशर कुकर, प्रेशर का मतलब दाब है, दाब अगर बढ़ेगा तो उसका क्वथनांक बिंदु क्या होगा, बढ़ेगा। क्वथनांक बिंदु का मतलब क्या हो गया, बॉइलिंग पॉइंट। क्या हो गया, बॉइलिंग पॉइंट, बीपी। अगर प्रेशर बढ़ेगा तो क्वथनांक बिंदु भी क्या होता है, उसका प्रोपोर्शनल होता है, बढ़ेगा। और क्वथनांक बिंदु का मतलब क्या समझते हो, वाटर जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस पर बॉईल होता है, और अगर बॉईल हो गया तो सारा वेपराइज करके उड़ जाएगा। तो प्रेशर बढ़ने से, अब प्रेशर कुकर का नाम ही प्रेशर है, दाब बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा तो अंदर का क्वथनांक, अब पानी 100 की बजाय लगभग 125 डिग्री पर उबलेगा।
ठीक है, तो अब उसका क्वथनांक बिंदु बढ़ गया, तो इतना टेम्परेचर उसको मिलेगा नहीं, तो जो वाष्प है उसकी, मतलब जो पानी है वो कुकर के अंदर बना रहेगा, और जितना टाइम बना रहेगा उतनी टाइम गुप्त ऊष्मा बनी रहेगी, बढ़ जाएगी। तो क्वथनांक बिंदु बढ़ने पर क्या होता है, गुप्त ऊष्मा भी क्या होती है, लेटेंट हीट। गुप्त ऊष्मा को इंग्लिश में क्या कहते हैं, लेटेंट हीट, वो भी बढ़ जाती है और क्या होता है, खाना जल्दी पकता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, देखो लास्ट ऑप्शन पढ़ो, evaporation of the water used is very small, वाष्पित नहीं होता, और जितना मतलब वाष्पित नहीं होगा तो पानी अंदर गर्म बना हुआ रहेगा, खाना जल्दी पकेगा। तो D is the right answer, D is the correct answer. Boiling water, दाब बढ़ने से कोई तापमान घटता बढ़ता नहीं है, दाब बढ़ने से तापमान का कोई घटने बढ़ने का रेशियो यहां पर याद नहीं रखना। यहां पर करेक्ट आंसर ये बनेगा कि प्रयुक्त पानी का वाष्पन कम हो जाता है। क्यों कम होगा? क्योंकि क्वथनांक बिंदु क्या हो गया, बढ़ गया। अब 100 की बजाय 100 की बजाय 125 पर वो उबलेगा, और उबलेगा नहीं मतलब वहां जाकर उबलेगा तब वाष्प बनेगी, तो इतना टेम्परेचर मिलेगा नहीं तो वाष्प भी नहीं बनेगी, और वाष्प बनेगी नहीं तो पानी का टेम्परेचर अंदर बना रहेगा, खाना जल्दी पकेगा। तो इसको ऐसे पूछता है वो कि भगोनी की तुलना में प्रेशर कुकर में खाना देर से पकता है, मतलब प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है। क्यों? क्योंकि भगोनी में दाब कम, क्वथनांक कम, गुप्त ऊष्मा कम, खाना देर से पकेगा। प्रेशर कुकर में दाब ज्यादा, क्वथनांक बिंदु ज्यादा, गुप्त ऊष्मा ज्यादा, खाना जल्दी पकेगा। या फिर सवाल ऐसे भी आ जाता है कि पहाड़ों की तुलना में, मतलब धरातल पृथ्वी की तुलना में पहाड़ों पर खाना देर से पकता है। क्यों? क्योंकि पहाड़ों पर माउंटेन पे जाओगे तो क्या होगा, वायुमंडलीय दाब क्या हो जाता है, कम, प्रेशर कम, बॉइलिंग पॉइंट कम, लेटेंट हीट कम, को खाना देर से पकेगा। तो पहाड़ों पर खाने पकाने में ज्यादा टाइम लगता है। तो क्वेश्चन का सही या राइट आंसर होगा evaporation of the water used is very small, कि प्रयुक्त पानी का वाष्पन बहुत कम होता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे, और ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन 368, 368 नंबर का सवाल आपकी स्क्रीन पर। जब सीले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दिया जाता है तो वे कुरकुरे हो जाते हैं, क्यों? When soggy biscuits are kept inside the fridge for some time, they become crisp because ठंड से अतिरिक्त नमी बाहर आ जाती है, cooling release extra moisture, fridge के अंदर आर्द्रता कम होती है इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है, humidity inside the fridge is low and extra moisture is absorbed, fridge के अंदर आर्द्रता ज्यादा होती है इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है, humidity inside the fridge is high and the extra moisture is absorbed, fridge में दाब अधिक होता है जिससे अधिक नमी बाहर आने में मदद मिलती है, pressure inside the fridge is high and helps in releasing extra moisture. क्या होगा जवाब? अरे सिंपल सा कह रहा है, बाहर रखे हुए थे बिस्किट सील गए, फ्रिज में डाल दिए, कुरकुरे हो गए। क्यों? क्यों? क्योंकि फ्रिज के अंदर ह्यूमिडिटी नहीं होती, टेम्परेचर डाउन जरूर होता है लेकिन वह आर्द्रता नहीं होती है, इसलिए आर्द्रता नहीं होने के कारण उसकी जो मॉइस्चर है उसको सोख लिया जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? फ्रिज के अंदर आर्द्रता कम होती है इसलिए अतिरिक्त नमी को अवशोषित कर लिया जाता है। Option B is the right choice. Humidity inside the fridge is low and extra moisture is absorbed.
चलिए जी चलते हैं अगले प्रश्न पे। ये रहा आपका अगला सवाल 369, 369 नंबर का सवाल आपकी स्क्रीन पर है। यदि रेफ्रिजरेटर के दरवाजे को कुछ घंटों के लिए खुला छोड़ दिया जाए तो कमरे के तापमान पर क्या प्रभाव पड़ेगा? If the door of the refrigerator is kept open for some hours then the temperature of the room will be. अब अपन क्या सोचते हैं, अरे फ्रिज का दरवाजा खुला छूट गया, अंदर की ठंडी ठंडी उसमें बाहर आएगी और क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। जबकि ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि अंदर पीछे जो मोटर वगैरह काम होती है ना, उनकी हीट जो है दरवाजा खोलने पर इंक्रीज हो जाती है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा कि अगर रेफ्रिजरेटर के दरवाजे को कुछ घंटों के लिए खुला छोड़ दें तो कमरे का तापमान क्या हो जाएगा, option B is the correct answer, increase हो जाएगा, कमरे का तापमान थोड़ा सा बढ़ जाएगा। और चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। 370 नंबर का सवाल आपके सामने है। Which one of the following is a natural polymer? निम्न में से कौन सा पदार्थ प्राकृतिक बहुलक है? बहुलक। ऑप्शन ए क्या बेकेलाइट है, ऑप्शन बी क्या सिल्क है, ऑप्शन सी क्या केवलर है, या ऑप्शन डी क्या लेक्सन है। Which one of the following is a natural polymer? कौन है प्राकृतिक बहुलक? देखिए दो प्रकार के पॉलीमर्स होते हैं, एक प्राकृतिक जो नेचर से मिल रहा है, प्लांट वगैरह या किसी जानवर से, एनिमल से मिल रहा है, और आर्टिफिशियल सिंथेसाइज कौन होते हैं जो मानव द्वारा निर्मित, ह्यूमन मेड होते हैं, वो कृत्रिम होते हैं। तो प्राकृतिक कौन कौन से होते हैं? जैसे नेचुरल रबड़ है, प्राकृतिक रबड़ हो गया, ऊन हो गई, जूट हो गया, कपास हो गया, है ना, ये सब क्या है, ऊन, जूट, कपास, ये रुई वगैरह जो बनती है इनसे, ये सब प्राकृतिक होते हैं। और रेशम, सिल्क, सिल्क के कीटों से मिलता है ना रेशम, सिल्क वॉर्म से मिलता है ना रेशम, ये भी प्राकृतिक होता है। ऊन जो बकरी भेड़ है उनके बालों से आती है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? बैकेलाइट। बैकेलाइट एक प्लास्टिक है और प्लास्टिक ह्यूमन मेड होता है। केवलर एक प्लास्टिक है, ह्यूमन मेड है। लेक्सन भी एक रबड़ का रूप है, ह्यूमन मेड है। Correct answer is what? Option B silk. Silk को कहते हैं क्या? रेशम बोलते हैं ना, सिल्क की साड़ी दिला दो, बड़ी महंगी आती है, आठ दस दस हजार से स्टार्ट होती है सिल्क की साड़ियां। सिल्क रेशम प्राकृतिक बहुलक होता है। चलिए चलते हैं अगले पृष्ठ पे। 371 नंबर का सवाल आपकी स्क्रीन पर है। ठंडे प्रदेशों में पानी के सॉरी पारे के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है, क्योंकि इंग्लिश में पढ़ते हैं, priority is being given to alcohol in places of mercury in cold countries to measure temperature because.
Option A freezing point of alcohol is lowest, alcohol का हिमांक बिंदु निम्नतर होता है। Option B alcohol is a good conductor of heat, alcohol ऊष्मा का बेहद बेहतर संचालक होता है। Option C alcohol is cheaper than mercury, alcohol पारे से अधिक सस्ता होता है। Option D world production of alcohol is more than mercury, alcohol का विश्व उत्पादन पारे से अधिक होता है। अब आप, आप Science के सवाल कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर इकोनॉमी का कोई झंझट तो है नहीं और ना ही कोई ये प्रोडक्शन का झंझट है। दो ऑप्शन तो मुझे बताया आप हटा दोगे, कंफ्यूजन इन दो में होगा कि सर अल्कोहल ऊष्मा का बेहद संचार सं, अच्छा कंडक्टर होता है इसलिए टिक करें या फिर ये टिक करें। तो याद रखना अल्कोहल से भी गुड कंडक्टर हीट पारा होता है, mercury is the good conductor of heat compare to alcohol, तो ये भी नहीं होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा? ये होगा। क्यों हुआ ये? क्योंकि पारे का जो हिमांक बिंदु होता है, पारे का हिमांक जो होता है ना फ्रीजिंग पॉइंट, वो होता है माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस। और जबकि अल्कोहल की बात करें तो अल्कोहल का जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो होता है minus one one eight degree Celsius. तो मरकरी क्या होगा, ठंडे कंट्रियों में, ठंडे प्रदेशों में क्या होगा, जमने के कगार पर पहुंच जाएगा माइनस थर्टी नाइन तक, और जबकि पारा माइनस एक सौ अट्ठारह तक नहीं जमेगा, फ्रीज ही नहीं होगा, इसलिए वहां पर अल्कोहल को ज्यादा वरीयता दी जाती है। तो आंसर क्या बन जाएगा, freezing point of alcohol is lowest, alcohol का हिमांक निम्नतर होता है। निम्नतर कितना निम्न होता है, minus one one eight degree Celsius, एक सौ अट्ठारह, one hundred eighteen degree Celsius. तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए। चलिए जी चलते हैं अगले प्रश्न पे। तीन सौ बहत्तर, बकमिंस्टर फुलरीन है, बकमिंस्टर फुलरीन इज व्हाट? पढ़िए ऑप्शन A, a form of carbon compound of clusters of 60 carbon atoms bonded together in polyhedral structure composed of pentagons और hexagons। तो बड़ा पेचीदा सा लिख दिया। कार्बन यौगिक का एक रूप जिसमें 60 कार्बन परमाणुओं का गुच्छा होता है जो परस्पर पंचभुज या षटभुज से बने हुए फलकीय संरचना से जुड़ा होता है। क्या ये बात सही है? ऑप्शन बी, आप पॉलीमर ऑफ फुलरीन, मतलब पॉलीमर ऑफ फ्लोरीन, क्या ये फ्लोरीन का बहुलक होता है? Option C, isotope of carbon heavier than C fourteen, carbon का एक सम-, समस्थानिक जो सी चौदह से भारी होता है। नन, इनमें से कोई नहीं। अब देखो ये हीरा ग्रेफाइट मतलब हीरा डायमंड, ग्रेफाइट, फुलरीन, ये कार्बन के अपर रूप होते हैं। क्या होते हैं ये? अपर रूप होते हैं। अपर रूप का मतलब क्या होता है? एलोट्रॉप्स। एलोट्रॉप्स का मतलब क्या है? एक ही पदार्थ सब्सटेंस के बने हुए हैं, फिजिकल स्ट्रक्चर अलग अलग है, केमिकल प्रॉपर्टी सेम है, वो अपर रूप कहलाते हैं। और जबकि यहां लिख दिया आइसोटॉप, समस्थानिक कौन होता है? जिनका परमाणु क्रमांक समान और परमाणु भार, एटॉमिक नंबर सेम और एटॉमिक वेट अलग अलग होता है। तो ये आइसोटॉप तो नहीं होता, बिल्कुल गलत। अब पहले फ्लोरीन, फ्लोरीन तो होती नहीं है इसमें, फ्लोरीन तो एफ होता है और इसमें तो कार्बन होता है, तो ये क्वेश्चन, ये आंसर भी गलत, और डी नन ऑफ अबव गलत। इसको पढ़ो, बहुत बढ़िया लिखा हुआ है। फुलरीन, फुलरीन को फुलरीन को कहते हैं सी सिक्सटी। साठ कार्बन परमाणु एक साथ जुड़े रहते हैं। कैसी संरचना में बताऊं आपको? फुटबॉल जैसी संरचना में। कैसी संरचना में? फुटबॉल जैसी संरचना में, इसलिए इसको बकी बॉल कहते हैं। बकी बॉल, फुटबॉल जैसी गुम्बद जैसी संरचना, बकी बॉल। बकी क्यों? क्योंकि अमेरिका के एक वास्तुकार रहे हैं जिन्होंने एक बिल्डिंग बनाई थी फुटबॉल जैसी, और फुलरीन की स्ट्रक्चर भी वैसा ही था, तो उन्हीं के नाम पर पड़ गया नाम बकमिनिस्टर फुलर। उनका नाम क्या था? बकमिनिस्टर फुलर, और उन्हीं के नाम पर पड़ गया बकमिनिस्टर फुलरीन। और सी साठ के अंदर टोटल याद रखना बत्तीस फलक होते हैं। कितने फलक होते हैं? बत्तीस फलक। फलक का मतलब क्या है? पॉलीहेड्रल। पॉलीहेड्रल बत्तीस सरफेस होती है पॉलीहेड्रल। बत्तीस में से आपको मैं बता दूं बीस अलग और बारह अलग। बीस तो कैसी होती है? हेक्सा, हेक्सागोनल, और बारह कैसी होती है? पेंटागोनल, पेंटागोनल। टोटल थर्टी टू पॉलीहेड्रल होती है। बत्तीस फलक, ट्वेंटी तो होंगी हेक्सागोनल, षटकोणीय, और बारह होंगी पेंटागोनल, पंचकोणीय। तो देखो बिल्कुल सही लिखा हुआ है। साठ आ गया कार्बन परमाणु का गुच्छा, पंचभुज या षटभुज, पेंटागोनल और हेक्सागोनल आ गया। और मैंने नंबर भी लिख दिया है, बीस होते हैं हेक्सागोनल, बारह होते हैं पेंटागोनल, टोटल होते हैं थर्टी टू पॉलीहेड्रल। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, बहुत बढ़िया आंसर दिया हुआ है, पूरी डेफिनेशन लिख डाली फुलरीन की, बकमिनिस्टर फुलरीन की। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन ए। और चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तीन सौ तिहत्तर नंबर का सवाल, निम्न में से किसे वुड स्पिरिट भी कहा जाता है? Which of the following is known as wood spirit? Methyl alcohol, ethyl alcohol, ethylene glycol या option D glycerol. Wood spirit को हिंदी में कास्ट स्पिरिट भी कहा जाता है। कास्ट स्पिरिट, कास्ट स्पिरिट। लकड़ी, लकड़ी के भंजक आसवन से, लकड़ी को पानी में गलाकर गर्म करके भंजक आसवन से जो स्पिरिट प्राप्त होती है वो कहलाती है कास्ट स्पिरिट। और याद रखना कास्ट स्पिरिट जहरीली होती है, ये जहरीली होती है। किसे कहते हैं? Correct answer option A, methyl alcohol. Methyl alcohol या इसको और क्या बोलते हैं? मेथनॉल। फॉर्मूला क्या होता है? C S three O H. अगर इसको ज़्यादा कोई पी ले तो अंधापन, ब्लाइंडनेस हो सकती है। आपने अक्सर अक्सर न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा, सुना होगा, देखा होगा कि फलाना दिन या पिछली रात को पांच लोगों की मृत्यु हो गई जहरीली शराब के सेवन से, चार अंधे हो गए, पांच मर गए, ये वो ऐसे न्यूज़ आपने कई बार सुनी होगी। तो अंधापन और मौत की संभावना हो जाती है। मेथनॉल जहरीली शराब होती है। और पीने योग्य शराब कौन सी होती है? बढ़िया वाली पीने योग्य शराब, ड्रिंकेबल पीने योग्य शराब, विस्की, रम, ये सब कौन सी होती है? ये एथेनॉल होती है। एथेनॉल, एथेनॉल क्या होता है इसका फॉर्मूला एथेनॉल का? C two H five O H, C two H five O H. तो एक कार्बन है तो मेथेनॉल होगी, दो कार्बन होगी तो एथेनॉल होगी। Wood spirit, caste spirit, methanol को ही कहते हैं। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए।
क्लियर है सभी को? चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, और ये रहा आपका अगला सवाल। अग्निशामक यंत्र से कौन सी गैस निकलती है? अग्निशामक यंत्र फायर एक्सटिंग्विशर जो दीवारों पर लटके रहते हैं, और आजकल तो गवर्नमेंट की तरफ से कंपलसरी है कि बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, फैक्ट्री हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं, सब जगह मॉल वगैरह वो लगा रहता है। लिफ्ट वगैरह में भी आजकल कंपलसरी सा हो गया है। CO2 carbon dioxide, NO2 nitrogen dioxide, SO2 sulphur dioxide या Cl2 chlorine. देखो अग्निशामक यंत्र में क्या क्या भरा होता है। NaSCO3 baking soda, खाने का सोडा भरा होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट, एक सल्फ्यूरिक एसिड भरा होता है H2SO4, इन दोनों से रिएक्शन होती है तो सोडियम सल्फेट बनता है Na2SO4, H2O जल बनता है, और कौन सी गैस का निर्माण होता है? Carbon dioxide. Correct answer. तो अग्निशामक यंत्र से आग बुझाने के लिए कौन सी गैस कम्स आउट बाहर आती है? तो आंसर बनेगा option A CO2 carbon dioxide. और आज के सेशन का, आज के टेस्ट नंबर 15 का ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला सवाल, अंतिम सवाल और सवाल नंबर 25, और वैसे हो गया 375। सिनेबार में धातु है, cinnabar has which metal. Cinnabar एक और होता है, और का मतलब अयस्क होता है, तो सिनेबार क्या है? एक ये अयस्क है, और है। किसका और है? जस्ता जिंक का, मरकरी, मरकरी का, मरकरी का मतलब पारा हो गया एक तरह से, पारे का, टिन का या सीसा, लेड का, किसका होगा? तो देखो सीसे का जो होता है ना वो होता है गैलेना। क्या होता है? गैलेना। गैलेना होता है सीसे का। मरकरी का कौन होता है? बिल्कुल सही लिखा हुआ है, पारे का होता है सिनेबार, ऊपर लिखा हुआ है। जस्ते के दो होते हैं, एक होता है जिंक ब्लेंड, जिंक ब्लेंड भी होता है और एक कैलामाइन भी होता है, और टिन का होता है कैसेराइट। क्या होता है? कैसेराइट टिन का होता है। तो करेक्ट आंसर क्या पूछ रहा है वो? सिनेबार में धातु है, तो सिनेबार में कौन हो गया? Option C is the right answer, mercury. और दो अक्सर एग्जाम में आते हैं, एक पारा बहुत बार पूछा गया है कई एग्जामों में, और एक सीसा कई एग्जामों में पूछा गया है, पारा और सीसा। पारा, पारा, सिनेबार, याद रखने का तरीका, सिनेबार, सिनेमा, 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 और पारा मतलब क्या हो गई? पारो, पारो, पारो कहाँ नाचती हुई दिखाई देती है? सिनेमा में दिखाई देती है। पारो कहाँ नाचेगी? सिनेमा में। और ऐसा नाचेगी, इतनी खूबसूरत है, इतनी खूबसूरत है कि शीशा भी देखकर क्या हो जाता है? गल जाता है, पिघल जाता है। गैलेना, शीशा गल गया, पारो सिनेमा में नाचती है तो शीशा गल गया, तो शीशा का बन गया गल, गैलेना, पारो मतलब पारा और सिने मतलब सिनेबार। तो सिनेबार मतलब मरकरी का, जस्ते के जिंक ब्लेंड कैलामाइन, टिन का कैसेराइट और शीशे का गैलेना। तो करेक्ट आंसर हो गया option C is the right answer. तो ये थे आपका 15 नंबर का टेस्ट, 25 क्वेश्चन कंप्लीट। इस क्लास के लिए इतना ही काफी। मिलते हैं अगले टेस्ट में, अगले सेशन में नए 25 क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।